हाय एवरीवन गाइस, कैसे हैं आप? पता है दोस्तों, जो घर की बहुत सारी ऐसी सब्जियाँ होती हैं जिनसे हम बहुत ही खूबसूरत पेंटिंग बना सकते हैं। तो चलिए आज हम लेंगे एक बहुत बड़ा आलू। देखिए कुछ इस तरीके से आप इसे दो हिस्सों में बांट लीजिए और हम आज बनाने जा रहे हैं आलू से स्टैम्प। तो गाइस आपको जो शेप पसंद है आप वो बनाइए। जैसे कि मैं इस वक्त दिल की शेप बना रही हूँ। आप इस तरीके से बहुत ही केयरफुली नाइफ़ की मदद से या फिर कटर की मदद से आप जो भी आपको शेप बनानी है वो आप इसमें मार्क कर सकते हैं। देखिए, लेकिन गाइस मेरे एक सजेशन है आपके लिए कि प्लीज़ बी केयरफुल, है ना, क्योंकि थोड़ी सी भी सावधानी हटी ना तो ये स्टैम्प हमारी ख़राब हो जाती है और हमारा आलू भी ख़राब हो जाएगा। तो चाहे थोड़ा सा टाइम लग जाए बट धीरे धीरे करिए। आप देखिए कि मैं बहुत ही छोटा छोटा पोर्शन ले रही हूँ ताकि जो भी मैं स्टैम्प बना रही हूँ उसमें बहुत अच्छी फिनिशिंग आ जाए। आप देखिए, अब आपको क्या करना है, जो भी आपने शेप बनाई है उसे अच्छे से ट्रिम ज़रूर कर लें। ये देखिए गाइस, कितनी खूबसूरत हमारी स्टैम्प बनकर रेडी हुई है। आप किसी कॉटन से के कपड़े से आप इसका मॉइस्चर पूरे तरीके से निकाल दीजिए। अब हम लेंगे एक शीट, आप किसी भी कलर की शीट ले सकते हैं और वही हमारे जो नॉर्मली बच्चे पेंटिंग करने में कलर्स यूज़ करते हैं वो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, फैब्रिक कलर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से आप कलर लगाइए और जहाँ भी आपको टेक्सचर देना है वहाँ आप इसी तरीके से इसी तरीके से स्टैम्प लगाते जाइए। और आप देखिए बार बार शेप बनाने की ज़रूरत नहीं होगी, टाइम बच जाएगा और खूबसूरत बहुत लगेगा, है ना गाइस। और आप चाहते हैं भाई कुछ अलग करना तो शेडिंग दे दीजिए, बहुत सिंपल है। ये देखिए मैंने एक तरफ रेड और एक तरफ येलो करके देखिए थोड़ा सा तो चेंज लग रहा है और खूबसूरत भी बहुत लगेगा। यकीन मानिए दोस्तों, आप जब ये स्टैम्प बनाएंगे ना, बच्चों की जो फाइल प्रोजेक्ट होता है या फिर आप गिफ्ट रैपिंग करने में, पेपर डेकोरेट करने में, कहीं भी आप इनका अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। और जब बच्चे अपने हाथ से स्टैम्प रेडी करते हैं ना, उसका मज़ा ही अलग है, उन्हें बहुत अच्छा लगता है। तो आप सभी भी बच्चों को अप्रिशिएट करिए और हाँ, हमारी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much guys, अपना अच्छे से ध्यान रखें। Thank you.